प्रसन आया है बणा जग्यासा बरा प्रसन है पुछए है कि जो बौध के यादी बोध के जो बआखवानबुध के जो वचन है वानी है या जो नों मिलता है और जो अभी हमें किताबों में पुरेश्थ possibility में या वीडियो के माध्य inson baixe या रेडियो की बार के माध्य हमसे दुनिया वर में फैला हुआ हमें मिलता है यह सवखषत कैसे रहा और हम तक कैसे पहुँचा इसान इस जवाब मैंने बहुत पहले पार दिया है अगर आपने रखा सूत द्यपकास माला वीडियो देखा हो, हुआ यूँ कि भगनवान बुद्ध ने 45 साल तक ज्ञान प्राप करने के 45 साल बात तक भारत में जगे-जगे घूमकर जगे-जगे स्कूल और कॉलिज और यूनिवर्स्टी बना कर जिनको विहार बोला करते थे उस समय फ्री एजूकेशन का दिश्टिबुशन क जो information जो knowledge उन्होंने खुद गेन की और खुद अपने अनुभब से प्राप की अपने experience से और अपने महरत से प्राप की वो उन्होंने मुक्त हातों से free सबको बाटी और एक सिक्षा का बहुत अच्छा तंप्रों उन्होंने विश्चित किया उस समय तक भासा जो थी वो पा भासा है उस समय तक शब्दों में या अक्षों में नहीं आई थी इक दूसरे को बोलकर सुनके हम बात कर सकते और समझ सकते इसकी कोई लिपी या script को तयाद नहीं जैसे आज की डेट में A.B.C.D. है या अलिफ बेपेते है या उड़ा एड़ी एड़ा है या कैखेगे है ये उस समय के अक्छर नहीं बन पाए थे अक्छर नहीं बन पाए लेंग्वेज नहीं इसकी नहीं बन पाए तो इसको प्रिंट करना या लिखना थोड़ा मुस्किल हो गया तो इसको याद करने के गड़क हुआ करते थे गड़क जो थे वो ऐसे लोग हुआ करते थे जिनका ये काम था कि जो उनको बता दिया जैसा उ को जैसा उने सुन लिया वो वैसा का वैसा ही याद रखते थे और उसको बलकुर उसी भासा में कौमा बिंदी के साथ में रुख कर यानि जहां उसका जतना एंफेसिस जतना जो डाला शर्थ पर जहां रुखना उसी के इस्टाइल में वह उसको बताते थे गड़क का ये वैपार होता था और गड़क इसी काम के लिए अपनी आमदनी के उपर निर्वर थे और उनको पैसा मिलता था रोजी रोटी उनकी यही थी गड़कों से यानि जितने गड़क थे उनसे ये एजूकेसन ट्रांसफर होती रहती थी और जिनको चाहियती वो लेते रहते थे और इसकी पैक्टिस करते रहते थे और इसको मोडिफाइड करते रहते थे यानि इसको आगे बढ़ाते रहते थे और काम चलता रहता भग्नवान बुद्ध ने जब अपना डिकलेर किया गोशना की कि आप वो तीर महिने बाद अपना सरीर छोड़ देंगे तो वैसाग पूर्णमा को उन्होंने अपना सरीर छोड़ने की बाद कही वैसा पूर्ण माटोरों निब्बान को या महापरी निब्बान को प्राप कर लिया उनके महापरी निब्बान प्राप करने के लगबग साथ दिन बाद क्योंकि घटना घटी जो सुबद नाम के एक लाष्ट विक्कु थे जो बने थे वो बड़े उचने लगे और उनने कहा कि अच्छा हुआ कि गौतम बुद चले गए अब वो हमें रोकिंग ने टोकिंग ने हमारा टीचर चला गया बहुत रोक तो कि दे अब हमारा जो मन में आएगा वो करेंगे क्योंकि बुद्ध के जो विन्य के नियम है वो थोड़े से मुस्किल होते हैं साधाण आदमी के लिए और भितकु भी कैवार उसमें परशानी महसूस करते हैं तब जो उस समय के ऑच्छे टीचर थे जिनका नाम महा कष्यप या महा काश्यप जो कष्यप आज के लोग हैं या कश्यप आपने देखा होगा शेयत वड़ पाली में होता नहीं, तो कसब बोते हैं इसको, महाकसब या महाकासब, तो महाकसब या महाकासब जो उस समय बहुत बड़े भिक्कु थे और बहुत परंगर थे, उन्होंने ये लिड़ने लिया, उनके निबान के एक अपते बाद, कि हम एक संगीती करेंगे, सं तो गंठ में बानना था, यानि गाठ बाननी थी, उन सूतकी, तो सूतकी गाठ बानने का ये तैफ हुआ, कि पांच सौ जो भिक्कु अरण्छ है, यानि जो जीवन में सबसे ज्यादा शुछ में प्राप्त अवस्था में आ चुके हैं, निबान प्राप्त अवस्था में निमाण को अरद को प्रापता चुके हैं उन भिक्कों को इखटा करके और सारी चीजों का मेमोराइज किया जाएगा याद किया जाएगा और उनको गड़कों को बता के और खुद भी वो गड़क का काम करते दे भिक्कों सारे उसको एक गंठ में, एक लाइन में, एक सूत में बात जाएगा ऐसा करके उनोंने decide किया और ये तैह हुआ कि इसको भगवान बुद्ध के महापरिनिबान के चार मेने बाद करेंगे यानि चार मेने का मतला हो गया कि सामनी पूर्णमा को सामन पूर्णमा को तो सामन पूर्णमा का दिन तैह हुआ मगर एक दिक्कत ही आई कि आनंद को धम के बारे में बहुत जादा जानका रहे थी आनंद को धम के बारे में जानका इसने थी क्योंकि आनंद ने प्राइवेट सेकेटरी यानि उपस्थनक होने के लिए एक सत रखी थी भगवान बुद्ध के आगे कि आप जहां भी जाएंगे और जो भी पढ़ाएंगे वो मुझे वैसा का वैसा आके वस्तु इस्थिति और काल के साथ में मुझे बताएंगे कि आपने वहां क्या पढ़ाया और वहां क्या घटना घटी थी और आनद बहुत अच्छे गणक थे यानि बहुत अच्छे मेमोरी के मेमोराइजर थे उनकी मेमोरी बहुत अच्छी थी उनकी यादास बहुत अच्छी थी इसलिए बिना आनद के संगती में यानि धम सवा में जो धम संसद होने वाली थी धरन संसद होने वाली थी उसमें पांच सो अरत भिक्कू वहां इकटे हुए, इसको पंच सतिकार का बोलते हैं, पंच सतिकार का मतलब है पांच सो पालिभाद भासा के अंदर, और ये जो धम संगती, यानि जो संगायन, संगायन का मतलब है संग गायन, या धम संगती का मतलब है धम की संग गीत, धम के करना या उनकी चांटिंग करना यह वहाँ पे शुरू हुआ और अजास अत्रू जो मगत के राजा थे उन्हों ने इसकी सारी व्यवस्ता की बहुत बड़ी मंदब बने और यह जो मंदब बने यह सत्पढ़नी गुफा जो राजगिरह में आज भी है यह सत्पढ़नी गुफ उन्हें उसको बताया कि यह बार ठीक है या गलत है या इसमें कुछ मॉडिफाई होना है तो धंब संबंदित जितनी भी बात है थी वो आनन थेर से पूछी गई आनन थेर यानि कि आनन जो महातेर हो गये थे अरत हो गये उनसे पूछा गया कि आप धंकी सारी बातें अनुमोदन किया सभी ने उनकी अनुसर्ण किया अनुस्तृति की यानि बताया कि हाँ ये बिलकुर ठीक हो ने ऐसा ही घटित हुआ था क्योंकि सभी विर्कों साथ साथ ते अलग अलग घट्टाइं घटित ही आनन जो बता रहे थे आनन को सब बता था इसनिए अनुमोदन आई उनकी अखानी धान बताये और उनकी ये घट्ट करने में इनमें गांट बानने में गाठ बानने में गट की नगवानग सात मेने लग़ साथ मेन दगे तो सूतो का जो गंठ का बंधन हुआ, यानि कि जो गंठ बादने का बंधन हुआ, जो सूतो की रख्षा हुई सूत बोलते हैं, जितनी बाते हैं, 15 साल में भगवान बुद्ध ने बता हैं, उनको सूत बोलते हैं तो सूत्तों की रख्षा हुई यानि कि उनकी रख्षा हुई उनमें गंठ बादी गई यानि गांट बादी गई और उसमें एक दिवस था तो सामने पूर्णमा के दिन को रख्षा बंधन दिवसो या रख्षा बंधन दिवसंग या रख्षा बंधन दिवसंग बोलते हैं यानि जो रक्षा मंदन बाद में बना क्योंकि रक्षा जो हुई है वो सुत्तो की हुई है ये बाद वनकुल इसपष्ट है और साथ महिने इसमें लगे तो साथ महिने के बाद जो दिनाया वो आता है होली की पूर्ण मासी की कि जितनी पूर्ण मासी है नी vibrations भी पूर्ण मांशी साथ मेहने बाद आती है तो साथ महिने बाद में जो हुली मेरा जाती है जिसको होला बोलते हैं।। जो चने का पoscope Western माल जिसको खातें भूल के फसल आती है। वहां आपने देखा होगा कि जब आग जिलाते हैं तो उसमें वो एक धम चक टाइप का कोवर का बनाते हैं और उसमें अंदर दस जड़ियां लगा लगाते हैं कोवर की, पांच दरसे, पांच दरसे, तो दस का मतलब है दस पारमिता और धम चक का मतलब है कि धम कंप्लीट हो और फिर वो गणकों के दवारा धिक्टों के दवारा याद किया जागा भारत में आरे के बान असोक करा गाल असोक ने सबसे कामियाव राजा रहें सबसे अच्छे राजा रहे हैं असोग पूरे भारत के सबसे काबिल राजा रहे हैं उसके बाद में सारे राजा जितने भी है वो नाकाबिल रहे क्योंकि असोग ने इरान तक राज बढ़ाया इधर बर्मा तक बढ़ाया पूरे भारत में शांती रखी और भारत के लोग बड़े सुखी थे और सभी भारत के लोग पड़े लिखे थे 84 हजार इस्टूप, चैते और पत्थर की किताबों ने बनवाई जिनको पत्थर का शिलाह लेक बोलते हैं सिलाह मारे पत्थर होता है इन पत्थर की किताबों पे सारा का सारा उन्होंने लिखवाया असोग लिपी में जो बाद में पढ़ी गई और असोग लिपी में सारा का सारा धम उन्होंने लिखवा के सुरचित किया इसके साथ उन्होंने अपने पुत्र को और अपनी पुत्री को स्रिलंका में जो राजा थे उस समय उनके पास भेज़ा सारा सारा 3 पीटग लेकर 3 पीटग बोलते हैं बाद में जो 3 पेटियां होती हैं क्यूνकि उस समय तक अभी धमर-पीटग नहीं था उस समय तक 2 पीटग थे एक सुत्त पीटग था और एक विनै पीटग यानि जितना धमु बताया है वो सुख पिटक और विने पिटक के नाम चे था बाद में कुछ उसमेंसे खास जो मन का और शरीर का अलग सम्मन्था उसको निकाला गया उसको अभी धमु पिटक बोला गया तो तीन पिटक होगे असोक ने सीलंका भेजा और एक बोधी ध्रच का पेड़ भी भेजा जहां वो अनुरादपुर के अंदर आज भी लगा हुआ हजारों लोग उसको देखने चाहते हैं और वहाँ ये सिंगली भासा में कन्वर्ट हुआ वहां से पर ये वर्मा, मैनवा, लाओस होता हुआ आगे चला गया इधर असोक ने कुछ बहुत भिक्वों को उपर पहाड़ों पर भेजा जो पाल करते करते चीन चले गए और चीन से होते होते मंगोल से होते होते ये जापान तक आगे ये लाइन चली गए ऐसे करके धम को चाहता रखा गया बाद में जो प्रतम संगिती संगिती का मतव है कि जब असेंबली धमकी होती है एक साथ जो भग्वान बुद्ध के मरने के चार मिने बार लगबग हुई थी राजजीर में उसके बार मैं सिलंका में हुई वरमा में ही तो ये जगे जगे इसको चेक हिया जाता है कि सारी भासाओं में जो उस समय संगहन हुआ याद किया गया और लिखा गया क्या वो सेम है या नहीं है ऐसी एक संगती बर्मा के अंदर हुई जहां ही चेक किया गया कि सारी भासाओं में जो लिखा गया है वो सेम है कहीं कोई इसमें अंतर नहीं है, कोई अगर तोटी होगी तो वो सिर्फ टायकिस्टी हो सकती है तो ये धमगुल को ऑथन्टिक है, मगर इसके ऑथन्टिक होने का सूत्र है वो भगवान बुद्ध ने खुद दिया हुआ है उन्होंने कहा हुआ है कि जो ये मैंने बताया है उसको आप चेक करते हैं क्योंकि ये सारा का सारा रूप और नाम के उपर आधरित है रूप और नाम के उपर आधरित होने की वैसे इसको कमीदी चेक किया जा सकता है रूप बोलते हैं सरीर को यानि हार्टवेयर को और नाम बोलते हैं जो इसको चलाता है जो इसका मन है जिससे सरीर चलता है ये सारे जानवरों में होता है मुरूष्यके अंदर ये सबसे ज्यादा बड़ा साफ्ट विएर होता है इसलिए आज भी जो लोग विपसना करते हैं और जो लोग धमगी पैटिस करते हैं वो देखते हैं और चेक करते हैं कि बुद्ध ने जो अनुभव किया और जो पाया वो सारा सारा सेव है एक खास बात यहां जो सबसे उसके बाद में बताते थे और बुद्ध के जीते जी एक सब्द भी कहीं लिखा नहीं गया ना ही कहीं गणक ने इनको याद किया बुद्ध के मरने के बाद यह चीज़ बनी है और लिटी असो के समय बनी है इसलिए यह ऑथेंटिक है और आइंस्टीन जैसे जो साइंटिस्ट थे उन्होंने भी इसको स्टेडी किया और स्टेडी करने के बाद जब उन्होंने अपने सरी पे इसको नभूब किया तो उन्होंने कहा कि बुद्ध की बताई हुई सारी बातें जो मनुझत्य के लिए हैं, वो साली सांटिफिक हैं कैसे काम करती है यह बल्कुल सच है एक एक सब सच है जो लोग विपस्थना करते हैं वो भी जानते हैं आप विपस्थना करके आ सकते है विपस्थना पूरे भारत में, 200 सेंटर्स में फिरी होती है औरिनल है जाईए जो एसन गोईनका जी गुरूजी है वो कराते हैं आपको इस बात की जानकारी अनुबब खुद होगा कि बुद्ध ने जो लिखा है वो किताब के अंदर बिल्कुल सही है और अगर वो गलत है तो आपको उसका आभास हो जाएगा कि यहां किस अच्छी ने उसको मिक्सिंग किया हुआ है उसको मिलाया हुआ है यह साब गुद्ध की बात का नहीं है इतनी जानकारी आपको आ जाती है जो गुद्ध ने बताया है और इसी से संबंदित दो जो फेस्टिवल हैं जो दो तोहार है वो भारत में बहुत धुम नाम से मनाय जाते हैं एक जिसको रखा सूत देवसंग बोलते हैं यानि कि बाद में रखा बंधन करके बोला गया जो सामनी पूर्णमा को आता है और एक आता है फागनी पूर्णमा को जो हुली के नाम से आता है जिस दिन ये साथ महने बाद पूरा हो गया इस परकार ये सारा एक सारा तिरपिटग आज तक फुर्चित है और ये बढ़ रहा है बाद में लोगों ने इसमें बहुत सारे चीजें और भी लिखी है मगर ये औरिजन शेप में जितना भी है समझ में आ जाता है घन्यवाद